Hey guys welcome back with my another video. तो आज संडे है। तो दोस्तों आज हम अपने छोटे से पीसी में विंडो इंस्टॉलेशन करने जा रहे हैं, वो भी एक USB पेन ड्राइव से। तो ये मेरे पास मिनी मैकबुक है, इसमें इशू क्या आ रहा है दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ। हम माई कंप्यूटर की अगर प्रॉपर्टीज़ पे चेक करेंगे दोस्तों, इसकी जो विंडो है वो 32 बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो जिसकी वजह से मेरा सिस्टम काफ़ी स्लो है। कुछ भी ओपन करता हूँ मुझे बहुत टाइम तक का वेट करना होता है। तो अगर आप भी इस तरह का कोई भी इशू आपको आपके सिस्टम में आ रहा है कि आपका सिस्टम बहुत ही ज़्यादा स्लो चल रहा है, आप इसको ओपन करते हुए सही से वर्क नहीं कर रहा दोस्तों, आप खुद अपने घर पे इसकी विंडो इंस्टॉलेशन कर सकते हो, वो भी Step By Step मैं आपको बताऊँगा। तो फिलहाल हमने इस जो USB पेन ड्राइव है इसको मैंने बूटेबल मैंने बनाया है, इसकी वीडियो मैंने अलग से बना रखी है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप नॉर्मल अपने घर में जो USB होती है मिनिमम एट जी बी प्लस हो तो अच्छी बात है, तो उसको USB को बूटेबल पेन ड्राइव बना के आप उससे अपने सिस्टम, लैपटॉप, डेस्कटॉप किसी को भी विंडो install कर सकते हो। आपका अगर सिस्टम कैपेबल है या नहीं है उसके लिए आप इस ऑप्शन दिखाई दे रहा है विंडो एक्सपीरियंस इंडेक्स, तो आपने यहाँ पे क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे व्यू एंड प्रिंट डिटेल्स ये सब जो ऑप्शन दिया हुआ है राइट साइड मिड राइट में, तो आपने यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको पता चल जाएगा आपका सिस्टम है वो 64 बिट की ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए कैपेबल है या नहीं है। तो आप यहाँ देखोगे यहाँ पे येस लिखा हुआ है, तो मैं इस पर 64 बिट का जो है Windows 7 करूँगा इसमें install. तो तो दोस्तों फ़िलहाल हम करने जा रहे हैं इसको विंडो install. तो आपने क्या करना है दोस्तों, ये जो पेन ड्राइव है आपने इसको अपने सिस्टम में इंसर्ट करना है। तो USB में इंसर्ट करने के बाद दोस्तों आपने सिंपल अपने सिस्टम को रीस्टार्ट करना है। ये मेरी बूटेबल पेन ड्राइव है जो ऑलरेडी बनी हुई है। इस पर अगर आपको वीडियो चाहिए तो मेरे लिंक मैंने लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप इसमें उस वीडियो को देख सकते हो। बहुत ही ईजी है प्रोसेस। तो रीस्टार्ट करने के बाद दोस्तों हमारा जो पहला स्टेप है अभी इसको रीस्टार्ट करेंगे और F2 अब delete F2 press sorry F2 press करेंगे। जो आप मेन आपको बायोस की सेटिंग में जाना है अभी आपको, वो किसी का F2 से भी आता है, डिलीट से भी आता है, स्केप से भी आता है। तो F2 restart होने से पहले ही आपने F2 press करना है दोस्तों। F2 press करते हुए आप बायोस की सेटिंग में चले जाओगे। उसके बाद आपने बूट ऑप्शन पे जाना है। तो फर्स्ट बूट जो हमारी हार्ड डिस्क होगी, जैसे हिटैची की दिखा रहा है, इसने फर्स्ट बूट में आपने इसको सैंडिस्क जो आपकी पेन ड्राइव है उसको सिलेक्ट करना है, USB है जो। F10 इस पर प्रेस करना है, जैसे save and exit. F10 press करने के बाद दोस्तों फिर से रीस्टार्ट होगा सिस्टम। तो उसके बाद दोस्तों आपने simply press any key to boot from USB। इसके बाद कुछ भी एंटर करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह की स्क्रीन आएगी, तो आपने सिंपली ओके एंटर कर देना है। बहुत ही इजी प्रोसेस है दोस्तों, ऐसी टेक्निकल वीडियोस मैं ऑब्वियसली डालता रहता हूँ दोस्तों हर तरह की वीडियो, तो जो भी मैं अपने सिस्टम पे एक्सपेरिमेंट करता हूँ दोस्तों उस पूरा एक्सपेरिमेंट की वीडियो आपके साथ मैं शेयर करता हूँ।
बाय डिफ़ॉल्ट इसके ऑप्शन हम सेम ही रहने देंगे। उसके बाद सिंपली आपने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो install नाउ पे क्लिक करोगे तो विंडो हमारी स्टार्ट हो जाएगी दोस्तों। ये install नाउ पे क्लिक होने के बाद तो आपने यहाँ पे I accept terms and condition है, इस पर क्लिक करके आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपने यहाँ पे दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, आपने कस्टम पे क्लिक करना है। कस्टम पे क्लिक करने के बाद आपकी जो पार्टीशन है वो आपकी पार्टीशन वन है जो आपको दिख रही है 24.9 जीबी की है। ये मेरी सी ड्राइव है जिसमें विंडो इंस्टॉलेशन होती है। यहाँ पे आपने ख्याल रखना है कि दोस्तों आपने कोई नीचे वाली जो पार्टीशन टू एंड थ्री है इसमें मेरा डेटा वो पड़ा हुआ है, तो इसको हमने नहीं इसको फॉर्मेट करना, हम इस चीज़ का ख्याल में रखना दोस्तों। आपने सिर्फ सी पार्टीशन जितने जीबी की है उसी को सिर्फ फॉर्मेट करना है। फॉर्मेट करने से पहले आप अपने सिस्टम में देख भी सकते हो कि आपकी वो कितने पार्टीशन कितने जीबी की है। उसके बाद आपने सिंपली नेक्स्ट क्लिक करना है तो आपकी फाइल्स है वो कुछ इस तरह से अपलोड होने लग जाएंगी। इतना वो हमारा टाइम ख़राब ना हो इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है। तो ओवरऑल सब कॉपी होने के बाद दोस्तों आपका सिस्टम फिर से रीस्टार्ट होगा, कुछ आपने कोई प्रेस नहीं करना कुछ भी। तो उसके बाद आपने सिस्टम को अपना पीसी नेम देना है, वो कुछ भी दे सकते हो, मैं फ़िलहाल अपना दे रहा हूँ CJ Mehta. नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद एक अच्छा सा पासवर्ड भी दे सकते हो आप दोस्तों। और स्क्रीन क्वालिटी में थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना होगा क्योंकि मैं इसको डायरेक्ट इसकी विंडो इंस्टॉलेशन कर रहा हूँ तो इसके लिए स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं कर पाया, इसलिए थोड़ा सा विजिबिलिटी में हो सकता है इशू हो। तो जो एक्टिवेशन की है दोस्तों उसको आपने स्किप कर देना, यहाँ पे आस्क मी लेटर क्लिक करना है। यहाँ पे आप अपना टाइम जोन सेलेक्ट कर सकते हो, हमारा जो दिल्ली कोलकाता है।
Window is finalising your settings, तो हमारी जो विंडो है वो प्रॉपर तरीके से install हो चुकी है दोस्तों। अब जो आगे का प्रोसेस है, जो मेन बात मैं उसको बताऊंगा आपको, हमारी जो विंडो है काफ़ी फास्ट हो चुकी है। अब जो आपने क्या करना, माई कंप्यूटर पे आप प्रॉपर्टीज़ पे चेक करोगे तो आप यहाँ पे देख पाओगे कि हमारा जो विंडो है 64 बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम हो चुका है, तो प्रॉपरली स्पीड भी काफ़ी अच्छी हो चुकी है। मेन बात दोस्तों, अब ये आप नीचे देखोगे यहाँ पे लिखा हुआ है three days until automatic activation, तो ये हमारी विंडो है, ये अभी एक्टिवेट नहीं है और यहाँ पे एक जेन्युइन का साइन आता है वो भी नहीं है। इसका सोल्यूशन दोस्तों मैं आजकल में ही इस वीडियो के बाद में आपको बता दूंगा, क्योंकि ये वीडियो अभी बताऊंगा तो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो इसके अलावा तो कोई भी आपको हेल्प चाहिए या अभी कोई भी आपको डाउट क्वेरी है तो दोस्तों आप मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, तो मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलना, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, बुरी लगी हो तो इसको डिसलाइक करना। तो मिलते हैं हम अगली वीडियो में किसी नए कंटेंट के साथ, तब तक take care and bye bye.